दोस्तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस घंटे के बटन को जुरूर दबाना दोस्तो यदि आप इंटरनेट चलाते हो तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपोटेंट है दोस्तो जैसा कि अभी आप देख रहे हैं, मेरे मुवाइल में उपर की साइड इन्टरनेट श्पीड इंडिकेटर चल रहा है ये उप्टें कुछ मुवाइल में तो कंपनिया देकर भेजती है, कुछ मुवाइल में ये उप्टेंट नहीं होता है ये चार्ट आपको सो करता है कि आपके मुवाईल में background में कौन सी application कितनी speed से internet का data खा रही है जिसके बारे में आपको पता भी नहीं तो दोस्तो फिर आप उस particular application पर action ले सकते हैं जो भी आपको लेना है और दोस्तो इसका एक बहुत बड़ा फाइदा है यदि आप YouTube चला रहे हो या कोई भी application चला रहे हो तो यह उसको यहाँ पर सो करेगा कि यह application कितनी speed से internet का data खा रही है तो यह बहुत ही अच्छी चीज है इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा एक application डाउनलोड करनी होगी जिसका link देदूगा description में जिसका नाम है speed indicator अब इसमें आपको कुछ नहीं करना डाउनलोड करने के बाद ऊपर की साट सेटिंग में जाना है अब यहाँ पर धिहान से देखना है कौन सी सेटिंग ओ इसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड आप देख रहे हो एक यह option है fix floating window यह आपको बंद रखना है बस ठीक है अब इसके बाद जो जो सैटिंग मैंने ओन कर रख्या यह सैटिंग आप ओन कर देंगे ध्यान से देखकर ओके और इसके बाद आप इसको यूज करेंगे तो जिस तरह से मैंने आपको बताया वो सभी function फिर आपके mobile में काम करेंगे ठीक है तो दोस्तों आशा करता हुए यह वीडियो आपको अच्छे लेगी होगी वीडियो को लाइक करना सुनों मसका दोस्तों आपका दिन सुबो